अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ बड़े मज़े की चीज़ शेयर करने वाली हूँ। तो ये है Dough maker, यानी कि आटा गूंदने वाली मशीन, और इसके ना तीन फंक्शंस हैं, मिक्सर भी है ये और विस्कर भी है, तो Cake बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। तो बस आज मैं आपके साथ इसकी अनबॉक्सिंग करती हूँ और फिर आटा गूंद के भी हम देखेंगे, ठीक है। तो ये बड़ी अच्छी सी पैकिंग में था, दोनों साइड पे इसकी सपोर्ट थी इसके प्रोटेक्शन के लिए, और मशीन भी जो है ना वो बहुत ही प्यारी थी। और मैंने ये वाला सेलेक्ट किया था कलर, क्योंकि मुझे था कि मैं अपने किचन के साथ मैच करके रखूं, वरना इसमें तीन कलर्स अवेलेबल हैं, और रेड वाला भी और एक गोल्डन टाइप का। तो बस ये इसके साथ एक्सेसरीज थी और साथ में ये था इसका मैनुअल, तो आप पढ़ो और सीखो। तो मैंने बस वो देखा, और यहाँ पे ना इसका बटन है, इसको खोलने के लिए इस तरीके से, और उसके बाद इसी बटन को प्रेस करके इसको बंद कर दिया जाता है। और ये प्रेशर वाला था साइड पे, और बस इसका ये जो पोट है काफ़ी बड़ा है, जितनी मर्ज़ी चीज़ें बना लो, ठीक है। बस मैंने इसको धोया, साफ़ किया, थोड़ा सा सीखा तरीका, और अब हम गूंदेंगे आटा। इसके अंदर मैंने डाला है सूखा आटा अभी, और अभी मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है इतना पानी यूज़ होगा इसमें। तो आटा गूंदते वक्त तो हम साथ साथ थोड़ा थोड़ा ऐड करते रहते हैं ना। तो बस यहाँ पे भी है ऑप्शन, यहाँ पे जो साइड पे जगह है ना वहाँ से आप पानी डालते रहो, ज़्यादा कम जितना आपको ज़रूरत है। तो मैंने ना यहाँ से पानी डालना शुरू किया, मैंने कहा अभी देखती हूँ कितना कितना इसमें डलता है, फिर जब अंदाज़ा हो जाएगा ना फिर बंदा पानी डाल के रख दे और खुद ही गूंदा जाएगा। और दस मिनट लगे I think. और ये प्रेशर भी है जो आप हैंडल कर सकते हो, अगर आपने ज़्यादा जल्दी बनाना है तो आप तेज़ वाला कर दो, वरना स्लो स्लो पे गूंदता रहे। और यहाँ पे ना आटा गूंद गया था, तो मैंने यहाँ पे इसको बाहर निकाला है। ये इसका जो है ना हैंडल, इसको इस तरीके से आपने साफ़ कर लेना है बाद में। और ये जो पॉट है इसको चाहो तो आप ऐसे फ्रिज में रख लो, लेकिन ये काफ़ी बड़ा है तो मैंने इसको धो के वैसे ही रख दिया था और आटे को ना अलग डब्बे में डाल दिया था। और मैं इस आटे को ना बिल्कुल भी रेस्ट नहीं दे रही, इसको फ़ौरन ही यूज़ करके देख रही हूँ कि कैसा अच्छा आटा था। और ट्रस्ट मी ये बिल्कुल वैसा आटा था जैसे वो दादी नानियाँ ज़ोर लगा लगा के दो दो घंटे लगा के जो गूंदती हैं ना, उनके अंदर इतनी अच्छी लेस सी आ जाती है कि वो आटा टूटता नहीं है रोटी बनाते वक्त भी ना, ये बिल्कुल वैसा था। आप लोग शेयर करना मुझसे किसको आटा गूंदना पसंद है नहीं है। अब मुझे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं था और मैं हमेशा सोचती थी कि मैं Dough maker ले लूँ, तो फाइनली मैंने ले ली। और ये जो मेकर है ना सिर्फ आटा गूंदने के लिए नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़फुल है, तो आगे आगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा जी, आज मैं बनाने लगी हूँ राजमा चावल। तो राजमा आपने सुना होगा इंडिया में बहुत ज़्यादा बनता है, मैंने कभी नहीं बनाया था, लोग कहते हैं कि पाकिस्तान में भी बनता है बट I don't know हमारे घर में भी कभी नहीं बना था। तो बस जोया के बाबा यहाँ पे एक इंडियन स्टोर से लेके आए राजमा, तो मैंने फिर इसकी एक रेसिपी देखी ऑनलाइन और उसी को मैं आज ट्राई करने जा रही हूँ। यहाँ पे मैंने ना टमाटर का पेस्ट बनाया है और प्याज फ्राई करके अलग से निकाल लिए हैं। तो यहाँ पे जिंजर गार्लिक का पेस्ट थोड़ा सा फ्राई किया है, उसके बाद रेड चिली, ग्रीन चिली, हल्दी, बेसिक मसाले डाल के फ्राई कर लेने हैं। बिल्कुल सेम जैसे हम हंडिया बनाते हैं वैसे ही था। और ये राजमा भी वो बीन्स ही थे जो हम लोग बनाते हैं, बट ये वाले बीन्स वैसे मैंने कभी बनाए नहीं थे, तो यहाँ पे आज मैं पहली बार ही बना रही हूँ। और आप लोग मुझसे शेयर करना कौन-कौन इंडिया से है और कौन-कौन राजमा चावल खाता है शौक से, ठीक है। यहाँ पे मैंने टमाटर से बनाई की, उसके बाद कोरिएंडर पाउडर, क्यूमिन पाउडर डाला और इसको अच्छे से बस ना फ्राई करना है, भूनना है अच्छे से, तब तक इसके ऊपर ऑयल आ जाए, ठीक है। और जो फ्राई की हुई अनियंस है ना उसको मैंने अलग से मिक्सर के अंदर डाल के, और ये राजमा है इसको कहते हैं बीन्स को, ब्राउन और ब्लैक से थे, उनको भी मैंने थोड़ा सा डाल लिया इसके अंदर और उसको भी मैंने पेस्ट बना के इसके अंदर ऐड कर दिया। तो जिस तरह चने बनाने वाला था ना मेथड मेरा, मुझे बिल्कुल ये वैसा ही लगा। और बस मैं इसको यहाँ पे कर लूँगी और साइड पे मैंने ना रख दिए थे चावल बॉईल होने के लिए इंस्टेंट पॉट में। तो बस आज मेरी फ्रेंड डेबरा भी आई हुई थी, तो मैंने सोचा कि आज हम इकट्ठे मिलके ही खाएंगे। और अभी मेरे इसको बनने में टाइम था, मैंने रख दिया पकने को। तो मैंने यहाँ पे जल्दी से एक सैंडविच बनाया, डेबरा आ गई हुई थी, बच्चों के साथ खेल रही थी। आलू का मटेरियल घर में पड़ा हो ना तो मैं तो उसको हर चीज़ में यूज़ करके खा जाती हूँ। I just love it. Debra मेरे लिए कुकीज़ लेके आई थी, ये उसने खुद ही बेक किए थे पीनट बटर के कुकीज़। अच्छा हमने ये खाए और ना मेरा कुछ मेकअप आया हुआ था पीआर में, तो डेबरा के आने से कुछ देर पहले ही आया था, तो मैंने कहा चलो डेबरा से कहते हैं अनबॉक्सिंग करती है, तो वो और बच्चे मिल के आज खोल रहे हैं और चीज़ें देख रहे हैं। तो बस यहाँ पे हम जल्दी से करेंगे ये काम, तब तक मेरा राजमा चावल भी तैयार हो जाएगा और उसके बाद हम खाते हैं, ठीक है।
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me.
अच्छा, आप लोगों को मेकअप में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ पसंद है? I just love eye shadows, मुझे इतने पसंद है ना पूरे मेकअप में।
डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के हों, मैट, शिमर, ग्लिटरी, हर तरह के जो है ना बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। तो बस यहाँ पे मैंने सबकी अनबॉक्सिंग की, कुछ चीज़ें मैंने डेबरा को दे दी और ये लिपस्टिक थी बहुत ही प्यारे न्यूड कलर की, सो ये मैं आगे यूज़ करूँगी। तो अच्छा हमारा राजमा हो गया था तैयार और इसको मैंने रख दिया था। तो इसकी ग्रेवी बस हल्की हल्की रखी थी, बहुत ज़्यादा भी गाढ़ा नहीं रखा और पतला नहीं रखा। और बस यहाँ पे हम करते हैं try and I just love this, बहुत मज़ा आया बहुत ज़्यादा। तो मैंने फिर रोटी के साथ भी बना के खा के देखा था, बट चावलों के साथ इसका ज़्यादा मज़ा आता है।
Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be.
अच्छा जी, उसके बाद हम लोग गए स्टोर, तो मुझे करनी थी थोड़ी सी ग्रोसरी, तो बस यहाँ हम करेंगे फटाफट से। और यहाँ पे ना काफ़ी चीज़ें जो है ना मुझे बिल्कुल नहीं पता कि उनका टेस्ट कैसा होगा। यहाँ पे बहुत सारे किस्म के ऑरेंजेस हैं पहले तो, अगर किसी को पता हो तो मुझे प्लीज़ ज़रूर बताना। So I can not differentiate कि कौन सा कौन सा वाला है और किसका टेस्ट कैसा है। तो मैं ना हमेशा एक दो ले जाती हूँ ट्राई करने के लिए। इस बार भी मैं दो तीन इनमें से लेके आई थी टेस्ट करने के लिए कि कौन से वाले का टेस्ट कैसा है। तो लेट्स सी कैसा होगा। वो जो छोटे वाले ऑरेंजेस है ना वो बिल्कुल हमारे फ्लूटर की तरह मीठे मीठे बच्चों के खाने वाले, तो वो मैं ले लेती हूँ। लेकिन दूसरों वालों का जो है ना कभी भी मुझे पता ही नहीं चलता सही से। बस यहाँ पे फटाफट ज़रूरी चीज़ें हैं मैंने ली और उसके बाद जाएंगे घर, और अभी घर जाके भी मुझे खाना बनाना है, तो बस मैंने जल्दी जल्दी वाली की। तो वापसी पे ना मैंने गुड कर्मा भी जाना था, तो मैंने आपसे लास्ट व्लॉग में शेयर किया था कि मैंने वहाँ से खाया पकौड़ा। तो जिस दिन हम लोग गए ना वहाँ पकौड़ा खाने, तो हमने ऑर्डर किया था पकौड़ा एंड समोसा, और जब हम लोगों ने खोला पैकेट तो उसके अंदर समोसा नहीं था, सिर्फ पकौड़ा था, जबकि हमने पे कर दिया हुआ था। फिर मैंने घर जाके फ़ोन किया उनको कि समोसा अंदर क्यों नहीं था, तो उन्होंने कहा कि हमें ना गलती से पता नहीं चला, अंदर नहीं डाला। तो वो ना इंडियन स्टोर है, पर वहाँ पे एक गोरा बाबा सा काम कर रहा था और उसको शायद पता नहीं चला। खैर यार यहाँ पे कितने मज़े के फूल हैं, इतने प्यारे प्यारे थे ना ये पोर्स। तो मैंने एक उठा के देखा, मुझे पसंद आया और फिर मैंने वैसे ही नीचे रख दिया, इतना महंगा था ना। अच्छा खैर अभी हम वहीं पे जा रहे हैं, तो मैंने उसको कहा कि भाई हमारा समोसा नहीं दिया, तो उसने कहा फिर आप ना आग, अगले दिन आके ले जाना। तो मैं यहाँ पे स्पेशली अपना <laughs> समोसा लेने गई थी और सब मेरा मजाक उड़ा रहे थे कि इसने उनको ना समोसा भी माफ़ नहीं किया। जो है कि बाबा कहते नहीं नहीं रहने दो, खैर है, एक समोसे का ही पैकेट है ना। मैंने कहा लो जी क्यों, मैंने तो पे कर दिया हुआ है पहले का, मैं तो नहीं बख्शने वाली। तो फिर जब मैं उनसे लेने गई ना समोसा, उन्होंने मुझे साथ में एक फ्री पकौड़े का पैकेट भी दिया। तो वो लोग काफ़ी कह रहे थे सॉरी सॉरी, मैंने कहा चलो खैर दे दो इधर। तो ना फिर हम लोगों ने इतना एंजॉय किया, जोया और इब्राहिम भी शौक से वो वाला पकौड़ा खाते हैं। तो इन सब ने जोया के बाबा मामू ने इतना मेरा मजाक उड़ाया कि सही pakistani <laughs> औरत होने का सबूत दे रही है।
खैर यहाँ पे ना मैंने घर आके जल्दी से बनाया आलू गोश्त, ठीक है। बीफ में रख गई थी उबालने के लिए, तो जब तक मैं आई ये उबल गया था। बस मैंने आलू फ्राई किए, फिर इसी के अंदर गोश्त फ्राई किया और सारे स्पाइसेस डाले और टमाटर डाला, दही डाला। दही के अंदर मैं प्याज कर लेती हूँ फ्राई वाले इकट्ठे मिक्स। तो इसको अच्छे से भुनाई कर करके मज़ेदार सा कढ़ाई गोश्त बनाया विदाउट एनी शान मसाला। और साथ में मैंने ये बच्चों के लिए थोड़ा सा चिकन कर लिया था, हल्की सी नमक मिर्च वाला। जी ये देखें मज़ेदार कढ़ाई हमारी तैयार है। ऊपर से ना इसको थोड़ी सी कसूरी मेथी, हल्का सा कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला, लेमन जूस और मैंने हल्का सा केवड़ा वाटर भी डाला था, वो जो थोड़ी देगी खुशबू के लिए ना, हल्का सा बिल्कुल ना। तो बस इसको मैंने डाल के दम पे रख दिया और साथ मैंने रोटियां बनाई। तो यही था हमारा आज का व्लॉग। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।